A is the first letter of English alphabet यानि एंग्रेजी वर्ड माला का पहला अक्छर है A A is the highest mark given for an exam or piece of work किसी भी परिच्छा या कारे के लिए दी जाने वाली उच्चतम शरोडी भी है A जैसे कि I got an A for my essay यानि मैंने अपने निबंद लिखने के लिए A great पाया है और एक अस्थान से दूसरे अस्थान तक के लिए भी A का यूज होता है जैसे all I need is a car that gets me from A to B यानि कि A से B तक जाने के लिए मैंने एक कार का इंतिजाम किया है मुझे जरूरत है और A का यूज वन की जगां भी किया जाता है जैसे a cup of coffee please यानि a cup coffee दीजिएगा please we have got an apple, a banana and two oranges यहां पर भी देखिए A को यूज किया गया है और A का यूज पहली बार किसी worst या प्राणी के उलेख में परियुक्त किया जाता है जैसे I saw a dog chasing a cat this morning यानि कि मैंने आज की सुभा एक कुते को देखा जो बिल्ली का पीछा कर रहा था और दूसरे एक्जामपल से समझीएगा have you got a dictionary क्या आपको dictionary मिली और यह का यूज किसी व्यक्त या वस्त के वर की सदस्टता दर्शाने के लिए भी प्रियुक्त होता है यानि जनरली मैं एक दिन में दो लीटर पानी तो पी ही लेता हूं ट्वाइस अवीक या 80 किलोमीटर एन आर देखें यहां पर एन लगा हुआ है ए और एन में कोई भी फर्क नहीं है ए और एन दोनों ही आर्टिकल है एन का यूज तब करेंगे जब उसके आगे आने वाले वर्ड का पहला लेटर वावे मात्रा या संख्या बताने वाले कुछ शब्दों के साथ भी प्रियुक्त होता है जैसे ए लोट आफ मनी ए फ्यू कार्स और तो और किसी वहस्त के प्रतनिधी उदाहरन के उले के लिए भी एक प्रियुक्त होता है जैसे एन एलिफेंट कैन लिव फार अब टू एटी एस इस तरीके से एका कई तरीके से इस्तेमाल होता है और ए और एन दोनों आठकिल है और इंगलिस अलफाबिट का पहला अक्छर है ए आप अगर हमारे चैनल पर नए हों तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिएगा क्योंकि अगली वीडियो में हम बताएंगे कि ए को ए कहा जाता है या आ कहा जाता है या आ कहा जाता है या आ कहा जाता है या ओ कहा जाता है अब इसको किस तरीके का प्रनंसियेशन किया जाता है ये अगली वीडियो में हम बताएंगे